हेलो फ्रेंज वन्स अगें वल्कम बैक टो यूण यूट्यूप चैनल लर्निंग नीड और जैसे कि आपको पता है कि डिली रात को साढ़े आठ बजी के आपकी क्लास है इस वक्त करेंट अफैर की जी क्लास आपकी नौ बजी चलती थी और रीजन क्या था वो मैंने आप लो लोगों के लिए मैंने इस क्लास को साढ़े आठ बजे शिफ्ट कर दिया है तो चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन फिर बीना टाइम विस्ट देखेंगे टैन क्यूशन करेंट अफैर के और तैयारी क्योंकि आपकी कही न कहीं देखें निरंतर चलते रहनी चाहिए यही हम प पढ़िए लेकिन निरंतर पढ़ते रहे क्योंकि एक्जाम जब कभी भी यह कुरोना का सारा जो प्रॉब्लम जो वीशू होगा सब कुछ होगा तो एक्जाम तो होगा ही खैर चले स्टार्ट करते हैं आज का जो फॉस्ट क्यूशन है विश्ट स्वास्त दिवस वर्ड हेल प्रति वर्स निम्न में से किस दिन मनाया जाता है साथ अप्रेल पांच मार्च दस फरवरी बीस जन्वरी तो जाहिर से बात है कि करेंट अफैर का क्यूशन है और अप्रेल चल रहा है तो उप्चन नमबर A हाँ सही हो जाता है साथ अप्रेल तो यहाँ पे देखें विश्व स्वास्त दिवस का उद्देश ही क्या है पहली ये समझना है आपको तो पूरे विश्व के स्वास्त एवं उससे जित्ती भी संबंदित समस्याएं हैं इन पर विचार मिमर्श करना और पूरे वर्ड में कहीं कहीं समान नॉर्मली एक हेल्थ का देख भाल करने की सुविधाओं के बारे में लोग को जागरुक करना जागरुकता फैलाना इसक वर्ड की थीम क्या थी तो विश्व स्वास्त दिवस 2020 की थीम रही है नर्सों एवं मिडवाइफों का समर्थन करें जो नर्स होती है मिडवाइफों होती है इनका समर्थन करें सपोर्ट नर्स एंड मिडवाइफ विश्व स्वास्त संगठन की प्रथम विश्व स्वास्त सभाव वर्ष 1948 में आयोजित की गई थी ठीक है और ये दिवस जो है मनानी की शुरुवात कप की गई 1950 में तो अगर पूछा जाता है कि विश्वसास दिवस कब से मनाया जा रहा है 1950 से मनाया जा रहा है नेक्स देखेंगे दिदली एवं उसके पारस्तिकी तंत्र के बारे में लोगों में जागरुकता पैदा करने की उद्देश से किस राज के तिरुचिरा पल्ली में ट्रॉपिकल बटरफ्लाई कंजर्वेटरी का विकास किया गया है ये आपके EBS में भी पूछ सकता है ये आपके GKS में से भी सो यहाँ पर जो करेक्ट एंसर होता है आपका उप्शन अब भी हो जाता है तमिल नाडू ये इसका से एंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्यूशन देखेंगे हाल ही में इस पाइवेर पेगासस का निर्माड करने वाली किस देश की तकनीकी कंपनी NSO ग्रुप ने कोरोना वाइ तो यहाँ पर जो इसका सही एंसर होता है वो तो आपका उप्शन नंबर सी इजराइल तो NSO ग्रुप ने जो इसके मुख्य कारिकारी अधिकारी है उनके अनुसार ये चीज़ है कि कोरोना वाइरस के संक्रमण की निगरानी के लिए टेक्नोलोजी का यूज जो है उससे न आपसे ये भी नहीं की बहुत ही जादा और ये भी नहीं की बिल्कुल ही नहीं और थोड़ी प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए इसके साथ हम जो है यूज करें तो कहीं ने कहीं जीवन बचाया जा सकता है लोगों का और इस सौट्वेर के परिक्षड के लिए जराह वेंटिलेटर विक्सित किया है अभी मैंने आपको जीवन के बारे में बताया था जो की वेंटिलेटर है ठीक है जो की रेल कोच फैक्टरी ने बनाया है जिसकी कीमत जो है करीब 10,000 रहेगी अब यहां पे एक और क्यूशन उसी से रिलेटर है प्राण वायू नाम का किया जा सकेगा इसमें लागत भी काफी कम आएगी और काफी कम समय में इसे बनाया भी जा सकता है ठीक है फिरहाल बेविनार में जो है 450 कमपनीओं को प्राण वायू एंटिलेटर का डिजाइन जो वो दिखाया गया है प्रस्तुत किया गया है जो भी समें रस लेती है बना सब्सक्राइब कर दिया है बिहार राजस्थान ओडिसा जारकंड और और सही एंसर होता है इस क्वेशन के लिए आपका ऑप्शन नंबर सी ओडिसा तो भारत में कोरोना वायरस के जो है मामले आपको पता ही कि लगातार बढ़ रहे हैं इससे निपटने के लिए केंद्र सरकार की तरफ से जो भी कोशिश है वो तो है लेकिन सभी राजस्था सरकारे भी अपनी तरफ से कुछ न कुछ कोई संपोर्ड लॉकडाउन कर रहा है कोई करफ्यू वाली सिच्वेश में लागू हो जाएगा और आदेश अगर कोई नहीं मानता है सब मिलता है कोई परसन जिसने नाके मून नहीं ठका है बाहर है वो तो उसकी खिलाफ जो भी है कारवाही भी होगी चले देखेंगे नेक्स्ट क्यूशन हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार कोरोना वाइरस महामारी के बीच दो महीने में भारत के किस अमीर शक्स की नेट वर्थ एक दशमलो चार चार लाख करोड रुपे घटी है गौतम अडानी, अनिल अम्बानी, मुकेस अम्बानी, लक्शमी मित्तल सो करेक्ट एंसर इस क्यूशन के लिए जाता है आपको अप्शन नमर सी मुकेस अम्बानी और दिल्ली के अर्विंध केजरी वाल ने हाल ही में कोरोणा वायरस से लड़ाई के लिए किस देज की तरज पर एक 50 प्लान जारी किया है अभी कल के ही निउस में काफी जादा ये सब कुछ था न्यूस जरूर देखा करी आप लोग घर पे ही है और ठीक है शक्तिमान और नवैन तो देखना ही है लेकिन न्यूस देखना है वो सबसे इंपॉर्टेंट है वो आपके काम आएगा चले देख लेते हैं क्या होता है इसका correct answer इसके लिए सही answer हो जाता है आपका option number B दक्षिर्ड कोरिया तो दिल्ली के मुख्यमंत्री जो है अर्विंद केजरी वालने इन्होंने दक्षिर्ड कोरिया की तरज पर एक 5T plan जो है वो जारी किया है और यह 5T का मतलब क्या हो इसमें यह 5 जो T है यह T का मतलब यह वाला T हो गया ठीक है इसका मतलब हो गया testing, tracing, फिर treatment, फिर teamwork और फिर tracking इसका जो है सहरा लिया जाएगा और इन्होंने कहा है कि दिल्ली में एक लाख लोगों की rapid testing की जाएगी अभी फिरहाल दिल्ली में करीब 525 कोरोना मरीजी अभी थोड़े अबडेट हो गए हो तो नहीं कह सकती हो आप जब तक वीडियो देख रहे हो सकता है तब तक क्योंकि हर थोड़ी देर में जो है आकड़ी बदल रहे हैं थोड़ी थोड़ी बढ़ रहे हैं सो यह ऐसा fix नहीं है चलिए देखेंगे next question जापान के प्रधान मंत्री सिंजो तेजी से वरिद्धी होने के बाद टोक्यो और देश के च्छ अन्य हिस्सों में कितने महीने के लिए आपातकाल की घोष्णा की है चार महीना तीन पांच या एक तो यहाँ पे जो गरेक्ट एंसर होता है वो हो जाता है आपका option number D एक महीने के लिए emergency घोष्णा की है यह इ लागू जो lockdown है उससे थोड़ा कम सकते है लेकिन यह स्थानी जो governor है उनको लोगों से घरों में रहने और उद्ध्योगों को बंद करने के लिए कहने का अधिकार भी यह देता है कि हाँ आप जो है अलम मतलब ऐसा order दे सकते हैं किस देश ने malaria रोधी दवा hydroxy chloroquine के निर्यात की को अनुमती दे दी है भारत नेपाल चीन रूस यह तो काफे जादा भी चर्चा में था दो तीन दिन पहले मैंने इससे related कुछ दिन पहले आए दो तीन नी कुछ दिन पहले मैंने और भी जो है इसके बारे में बताया हुआ कि चलिए देख लेते हैं कि यह होता इसका करेक्ट एंसर option number A से हो जाता है भारत इसको लेकर सरकार ने बहुत बड़ा जो है यह कदम उठाया है सरकार ने इस दवा पर जो निर इसकी दवा के निर्यात से जो आंशिक तोर पर प्रतिबंध फिरहाल हटा दिया है तो यह जो आश्ट्रिय दिवस मनाया गया केन्या रवांड़ा सोमालिया जामिया सो करेक्ट एंसर होता है यहां पर आपका option number B रवांड़ा यह इसका करेक्ट एंसर जाएगा तो रवांड़ा में तुट्सी के खिलाफ 1994 किंडर संघार पर अंतर राश्ट्रिय दिवस जो है वो 7 अप बता दो कि रवांड़ा हर साल अपरेल में अपने वार्सिक 100 दिनों के शोग की सुरुवात करता है अपरेल से यह 100 दिन का शोग जो है वो स्टार्ट करते हैं जो कि तुट्सी अल्प संक्यक के खिलाफ जो नरसंगहार उआ था उसकी याद दिलाता है उसके उसमें है करीब 100 दिन तक चले यह नरसंगहार जो है 100 दिन तक करीब चला था इसमें 5 लाख से लेके 10 लाख लोग जो है मारे गए थे यानि कि बहुत बड़ा यह ट्रैजडी थी चलिए फिर देख लेते हैं अब यहाँ पर बता दें कि यह जो संक्या थी पूरे देश की आबादी के करीब 20 परसंट थी यानि कि लगवब पूरे देश के 20 परसंट लोग इस दरसंगहार में खत्म हो गये थे I think परियाब जानकारी इसके बारे मैंने दे दी है अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा चैनल पर न्यू है तो प्लीज सब्सक्राइ बढगे